Shrimad Valmiki Ramayan के तिरासवें सर्ग में भरत की वन यात्रा और श्रृंगवेरपुर में रात्रिवास। निरंतर प्रातःकाल उठकर भरत ने उत्तम रथ पर आरूढ़ होकर श्री रामचंद्र जी के दर्शन की इच्छा से शीघ्रता पूर्वक प्रस्थान किया। उनके आगे आगे सभी मंत्री और पुरोहित घोड़े जुते हुए रथों पर बैठकर यात्रा कर रहे थे। वे रथ सूर्यदेव के रथ के समान तेजस्वी दिखाई देते थे। यात्रा करते हुए इक्ष्वाकु कुल नंदन भरत के पीछे पीछे विधि पूर्वक सजाए गए नौ हज़ार हाथी चल रहे थे। यात्रा प्रायण यशस्वी राजकुमार भरत के पीछे साठ हज़ार रथ और नाना प्रकार के आयुध धारण करने वाले धनुर्धर योद्धा भी जा रहे थे। उसी प्रकार एक लाख घुड़सवार भी उन यशस्वी रघुकुल नंदन राजकुमार भरत की यात्रा के समय उनका अनुसरण कर रहे थे। कैकई, सुमित्रा और यशस्विनी कौशल्या देवी भी श्री रामचंद्र जी को लौटा लाने की जाने वाली उस यात्रा से संतुष्ट होकर तेजस्वी रथ के द्वारा प्रस्थित हुई। ब्राह्मण आदि आर्यों के समूह मन में अत्यंत हर्ष लेकर लक्ष्मण सहित shri Ram का दर्शन करने के लिए उन्हीं के संबंध में विचित्र बातें कहते सुनते हुए यात्रा कर रहे थे। वे आपस में कहते थे, हम लोग दृढ़ता के साथ उत्तम व्रत का पालन करने वाले तथा संसार का दुख दूर करने वाले स्थित प्रयज्ञ श्याम वरन महाबाहु shri Ram का कब दर्शन करेंगे। जैसे सूर्यदेव उदय लेते ही सारे जगत का अंधकार हर लेते हैं, उसी प्रकार श्री रघुनाथ जी हमारी आँखों के सामने पड़ते ही हम लोगों का सारा शोक संताप दूर कर देंगे। इस प्रकार की बातें कहते और अत्यंत हर्ष में भरकर एक दूसरे का आलिंगन करते हुए अयोध्या के नागरिक उस समय यात्रा कर रहे थे। उस नगर में जो दूसरे सम्मानित पुरुष थे, वे सब लोग तथा व्यापारी और शुभ विचार वाले प्रजाजन भी बड़े हर्ष के साथ shri Ram से मिलने के लिए प्रस्थित हुए। जो कोई मणिकार अर्थात मणियों को सान पर चढ़ाकर चमका देने वाले, अच्छे कुंभकार, सूत का ताना बाना करके वस्त्र बनाने की कला के विशेषज्ञ, शस्त्र निर्माण करके जीविका चलाने वाले, मोर की पांखों से छत्र व्यंजन आदि बनाने वाले, आरे से चंदन आदि की लकड़ी चीरने वाले, मणि मोती आदि में छेद करने वाले, दीवारों और वेदी आदि में शोभा का संपादन करने वाले, हाथियों के दांत आदि से नाना प्रकार की वस्तुओं का निर्माण करने वाले, चूना बनाने वाले, गंधी प्रसिद्ध सोनार, कंबल और कालीन बनाने वाले, गर्म जल से नहलाने का काम करने वाले, वैद्य, धूपक अर्थात धूपन क्रिया द्वारा जीविका चलाने वाले, मध्य विक्रेता, धोबी, दर्जी, गांवों तथा गौशालों के महतों, स्त्रियों सहित नट, केवट तथा समाहित चित सदाचारी वेदविता सहस्त्रों ब्राह्मण बैलगाड़ियों पर चढ़कर वन की यात्रा करने वाले भरत के पीछे पीछे गए। सबके वेश सुंदर थे, सबने शुद्ध वस्त्र धारण कर रखे थे तथा सबके अंगों में तांबे के समान लाल रंग का अंगराग लगा हुआ था। वे सब के सब नाना प्रकार के वाहनों द्वारा धीरे धीरे भरत का अनुसरण कर रहे थे। हर्ष और आनंद में भरी हुई वह सेना भाई को बुलाने के लिए प्रस्थित हुए कि कई कुमार भ्रातृवत्सल भरत के पीछे पीछे चलने लगी। इस प्रकार रथ, पालकी, घोड़े और हाथियों के द्वारा बहुत दूर तक का मार्ग तय कर लेने के बाद वे सब लोग श्रृंगवेरपुर में गंगा जी के तट पर जा पहुँचे। जहाँ श्री रामचंद्र जी का सखा वीर निषाद राज गुह सावधानी के साथ उस देश की रक्षा करता हुआ अपने भाई बंधुओं के साथ निवास करता था। चक्रवाकों से अलंकृत गंगा तट पर पहुंचकर भरत का अनुसरण करने वाली वह सेना ठहर गई। पुण्य श्रीला भगीरथी का दर्शन करके अपनी उस सेना को शिथिल हुई देखकर बातचीत करने की कला में कुशल भरत ने समस्त सचिवों से कहा, आप लोग मेरे सैनिकों को उनकी इच्छा के अनुसार यहाँ सब और ठहरा दीजिए। आज रात में विश्राम कर लेने के बाद हम सब लोग कल सवेरे इन सागर गामिनी नदी गंगा जी को पार करेंगे। यहाँ ठहरने का एक और प्रयोजन है। मैं चाहता हूँ कि गंगा जी में उतरकर स्वर्गीय महाराज के पारलौकिक कल्याण के लिए जलांजलि दे दूँ। उनके इस प्रकार कहने पर सभी मंत्रियों ने तथास्तु कहकर उनकी आज्ञा स्वीकार की और समस्त सैनिकों को उनकी इच्छा के अनुसार भिन्न भिन्न स्थानों पर ठहरा दिया। महानदी गंगा के तट पर खेमे आदि से शोभित होने वाली उस सेना को व्यवस्था पूर्वक ठहराकर भरत ने महात्मा shri Ram के लौटने के विषय में विचार करते हुए उस समय वहीं निवास किया। इस प्रकार श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष Ramayan आदि काव्य के अयोध्या कांड में तिरासीवां सर्ग पूर्ण हुआ। चौरासीवें सर्ग में उधर निषाद राज गुह ने गंगा नदी के तट पर ठहरी हुई भरत की सेना को देखकर सब और बैठे हुए अपने भाई बंधुओं से कहा, भाइयों, इस और जो ये विशाल सेना ठहरी हुई है समुद्र के समान अपार दिखाई देती है। मैं मन से बहुत सोचने पर भी इसका पार नहीं पाता हूँ। निश्चय ही इसमें स्वयं दुर्बुद्धि भरत भी आया हुआ है। मैं कोविदार के चिन्ह वाली विशाल ध्वजा उसी के रथ पर फहरा रही है। मैं समझता हूँ कि ये अपने मंत्रियों द्वारा पहले हम लोगों को पाशों से बंधवाएगा अथवा हमारा वध कर डालेगा। तत्पश्चात जितने जिन्हें पिता ने राज्य से निकाल दिया है उन दशरथ नंदन shri Ram को भी मार डालेगा।
कैकेयी का पुत्र भरत राजा दशरथ की संपन्न एवं सुदुर्लभ राज्य लक्ष्मी को अकेला ही हड़प लेना चाहता है, इसलिए वह श्री रामचंद्र जी को वन में मार डालने के लिए जा रहा है। परंतु दशरथ कुमार श्री राम मेरे स्वामी और सखा हैं, इसलिए उनके हित की कामना रखकर तुम लोग अस्त्र शस्त्रों से सज्जित होकर यहाँ गंगा के तट पर मौजूद रहो। सभी मल्लाह सेना के साथ नदी की रक्षा करते हुए गंगा के तट पर ही खड़े रहें और नाम पर रखे हुए फल मूल आदि का आहार करके ही आज की रात बितावें। हमारे पास पांच सौ नावें हैं, उनमें से एक एक नाव पर मल्लाहों के सौ सौ जवान युद्ध सामग्री से लैस होकर बैठे रहे। इस प्रकार गुह ने उन सबको आदेश दिया। उसने फिर कहा कि यदि यहाँ भरत का भाव श्री राम के प्रति संतोषजनक होगा तभी उनकी ये सेना आज कुशल पूर्वक गंगा के पार जा सकेगी। यो कहकर निषाद राज गोह मिश्री फल के गुदे और मधु आदि भेंट की सामग्री लेकर भरत के पास गया। उसे आते देखकर समयोचित कर्तव्य को समझने वाले प्रतापी सूत पुत्र सुमंत्र ने विनीत की भांति भरत से कहा, ककुत्स्थ कुलभूषण, ये बूढ़ा निषाद राज गुह अपने सहस्त्रों भाई बंधुओं के साथ यहाँ निवास करता है। ये तुम्हारे बड़े भाई श्री राम का सखा है। इसे दंडकारण्य के मार्ग की विशेष जानकारी है। निश्चय ही इसे पता होगा कि दोनों भाई श्री राम और लक्ष्मण कहाँ हैं। अतः निषाद राज गुह यहाँ आकर तुमसे मिले, इसके लिए अवसर दो। सुमंत्र के मुख से ये शुभ वचन सुनकर भरत ने कहा, निषाद राज गुह मुझसे शीघ्र मिले, इसकी व्यवस्था की जाए। मिलने की अनुमति पाकर गुह अपने भाई बंधुओं के साथ वहां प्रसन्नतापूर्वक आया और भरत से मिलकर बड़ी नम्रता के साथ बोला, ये वन प्रदेश आपके लिए घर में लगे हुए बगीचे के समान है। आपने अपने आगमन की सूचना न देकर हमें धोखे में रखा है। हम आपके स्वागत की कोई तैयारी नहीं कर सके। हमारे पास जो कुछ है वे सब आपकी सेवा में अर्पित है। ये निषादों का घर आपका ही है, आप यहाँ सुखपूर्वक निवास करें। ये फल मूल आपकी सेवा में प्रस्तुत हैं। इसे निषाद लोग स्वयं तोड़ कर लाए हैं। इनमें से कुछ फल तो अभी हरे ताजे हैं और कुछ सूख गए हैं। इनके साथ तैयार किया हुआ फल का गूदा भी है। इन सब के सिवा नाना प्रकार के दूसरे दूसरे वन्य पदार्थ भी हैं। इन सबको ग्रहण करें। हम आशा करते हैं कि ये सेना आज की रात यहीं ठहरेगी और हमारा दिया हुआ भोजन स्वीकार करेगी। नाना प्रकार की मनवांछित वस्तुओं से आज हम सेना सहित आपका सत्कार करेंगे। फिर कल सवेरे आप अपने सैनिकों के साथ यहाँ से अन्यत्र जाइएगा। इस प्रकार वाल्मीकि निर्मित आर्ष Ramayan आदि काव्य के अयोध्या कांड में चौरासीवां सर्ग पूर्ण हुआ। पचासीवां सर्ग निषाद राज गुह के ऐसा कहने पर महाबुद्धिमान भरत ने युक्ति और प्रयोजन युक्त वचनों में उसे इस प्रकार उत्तर दिया, भैया, तुम मेरे बड़े भाई shri Ram के सखा हो। मेरी इतनी बड़ी सेना का सत्कार करना चाहते हो, ये तुम्हारा मनोरथ बहुत ही ऊँचा है। तुम उसे पूर्ण ही समझो, तुम्हारी श्रद्धा से ही हम सब लोगों का सत्कार हो गया। ये कहकर महातेजस्वी श्रीमान भरत ने गंतव्य मार्ग को हाथ के संकेत से दिखाते हुए पुनः गोह से उत्तम वाणी में पूछा, निषाद राज, इन दो मार्गों में से किसके द्वारा मुझे भरद्वाज मुनि के आश्रम पर जाना होगा? गंगा के किनारे ये प्रदेश तो बड़ा गहन मालूम होता है, इसे लांघ कर आगे बढ़ना कठिन है। बुद्धिमान राजकुमार भरत का ये वचन सुनकर वन में विचरने वाले गुह ने हाथ जोड़कर कहा, महाबली राजकुमार, आपके साथ बहुत से मल्लाह जाएँगे जो इस प्रदेश से पूर्ण परिचित तथा भली भांति सावधान रहने वाले हैं। इसके सिवा मैं भी आपके साथ चलूँगा, परंतु एक बात बताइए, अनायासी महान पराक्रम करने वाले श्री रामचंद्र जी के प्रति आपकी दुर्भावना लेकर तो नहीं जा रहे हैं? आपकी ये विशाल सेना मेरे मन में शंका सी उत्पन्न कर रही है। ऐसी बात कहते हुए गुह से आकाश के समान निर्मल भरत ने मधुरवाणी में कहा, निषाद राज, ऐसा समय कभी नहीं आए। तुम्हारी बात सुनकर मुझे बड़ा कष्ट हुआ। तुम्हें मुझ पर संदेह नहीं करना चाहिए। श्री रघुनाथ जी मेरे बड़े भाई हैं, मैं उन्हें पिता के समान मानता हूं। ककुत्स्थ कुलभूषण shri Ram वन में निवास करते हैं, अतः उन्हें लुटा लाने के लिए जा रहा हूं। गो, मैं तुमसे सच कहता हूं, तुम्हें मेरे विषय में कोई अन्यथा विचार नहीं करना चाहिए। भरत की बात सुनकर निषाद राज का मुंह प्रसन्नता से खिल उठा। वे हर्ष से भरकर पुनः भरत से बोले, आप धन्य हैं जो बिना प्रयत्न के हाथ में आए हुए राज्य को त्याग देना चाहते हैं। आपके समान धर्मात्मा मुझे इस भूमंडल में कोई नहीं दिखाई देता। कष्टप्रद वन में निवास करने वाले shri Ram को जो आप लौटा लाना चाहते हैं, इससे समस्त लोकों में आपको अक्षय कीर्ति का प्रसार होगा। जब गो भरत से इस प्रकार की बातें कह रहा था, उसी समय सूर्य देव की प्रभा अदृश्य हो गई और रात का अंधकार सब ओर फैल गया। गो के वर्ताव से श्रीमान भरत को बड़ा संतोष हुआ और वह सेना को विश्राम करने की आज्ञा देकर शत्रुघ्न के साथ शयन करने के लिए गए। धर्म पर दृष्टि रखने वाले महात्मा भरत शोक के योग्य नहीं थे, तथापि उनके मन में श्री रामचंद्र जी के लिए चिंता के कारण ऐसा शोक उत्पन्न हुआ जिसका वर्णन नहीं हो सकता। जैसे वन में फैले हुए दावानल से संतप्त हुए वृक्ष को उसके खोखले में छिपी हुई आग और भी अधिक जलाती है, उसी प्रकार दशरथ मरण जन्य चिंता की आग से संतप्त हुए रघुकुल नंदन भरत को वे राम वियोग से उत्पन्न हुई शोक अग्नि और भी जलाने लगी।
जैसे सूर्य की किरणों से तपा हुआ हिमालय अपनी पिघली हुई बर्फ़ को बहाने लगता है, उसी प्रकार भरत शोक अग्नि से संतप्त होने के कारण अपने संपूर्ण अंगों से पसीना बहाने लगे। उस समय कैकेयी कुमार भरत दुख के विशाल पर्वत से आक्रांत हो गए थे। श्री रामचंद्र जी का ध्यान ही उसमें छिद्र रहित शिलाओं का समूह था। दुखपूर्ण उच्छ्वास ही गैरिक आदि धातु का स्थान ले रहा था। दीनता अर्थात इंद्रियों की अपने विषयों से विमुक्ता ही वृक्ष समूहों के रूप में प्रतीत होती थी। शोक जनित आवास ही उस दुख रूपी पर्वत के ऊँचे शिखर थे। अतिशय मोह ही उसमें अनंत प्राणी थे। बाहर भीतर की इंद्रियों में होने वाले संताप ही उस पर्वत की औषधियाँ तथा बाँस के वृक्ष थे। उनका मन बहुत दुखी था। वे लंबी सांस खींचते हुए सहसा अपने शुद्ध बुद्ध खोकर बड़ी भारी आपत्ति में पड़ गए। मानसिक चिंता से पीड़ित होने के कारण नरश्रेष्ठ भरत को शांति नहीं मिलती थी। उनकी दशा अपने झुंड से बिछड़े हुए वृषभ की सी हो रही थी। परिवार सहित एकाग्रचित महानुभाव भरत जब गुह से मिले, उसमें उनके मन में बड़ा दुख था। वे अपने बड़े भाई के लिए चिंतित थे, अतः गुह ने उन्हें पुनः आश्वासन दिया। इस प्रकार श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष Ramayan आदि काव्य के अयोध्या कांड में पचासीवां सर्ग पूर्ण हुआ। छियासवें सर्ग में वांचारी गुह ने अप्रमेय शक्तिशाली भरत से महात्मा लक्ष्मण के सद्भाव का इस प्रकार वर्णन किया। लक्ष्मण अपने भाई की रक्षा के लिए श्रेष्ठ धनुष और बाण धारण किए अधिक काल तक जागते रहे। उस समय उन सद्गुणशाली लक्ष्मण से मैंने इस प्रकार कहा, तात रघुकुल नंदन, मैंने तुम्हारे लिए ये सुखदायनी शैया तैयार की है। तुम इस पर सुखपूर्वक सोओ और भली भांति विश्राम करो। ये मैं सेवक तथा इसके साथ के सब लोग वनवासी होने के कारण दुख सहन करने के योग्य हैं, क्योंकि हम सबको कष्ट सहने का अभ्यास है। परंतु तुम सुख में ही पले होने के कारण उसी के योग्य हो। धर्मात्मन, हम लोग श्री रामचंद्र जी की रक्षा के लिए रात भर जागते रहेंगे। मैं तुम्हारे सामने सत्य कहता हूँ कि इस भूमंडल में मुझे shri Ram से बढ़कर प्रिय दूसरा कोई नहीं है। अतः तुम इनकी रक्षा के लिए उत्सुक मत हो। इन रघुनाथ जी के प्रसाद से ही मैं इस लोक में महान यश, प्रचुर धर्म लाभ और विशुद्ध अर्थ एवं भोग्य वस्तु पाने की आशा करता हूँ। अतः मैं अपने समस्त बंधु बांधवों के साथ हाथ में धनुष लेकर सीता के साथ सोए प्रिय सखा shri Ram की सब प्रकार से रक्षा करूँगा।
इस वन में सदा विचरते रहने के कारण मुझसे यहाँ की कोई बात छिपी नहीं है। हम लोग यहाँ युद्ध में शत्रु की चतुरंगनी सेना का भी अच्छी तरह सामना कर सकते हैं। हमारे इस प्रकार कहने पर धर्म पर ही दृष्टि रखने वाले महात्मा लक्ष्मण ने हम सब लोगों से अन्य विनय पूर्वक कहा, निषाद राज, जब दशरथ नंदन shri Ram देवी सीता के साथ भूमि पर शयन कर रहे हैं, तब मेरे लिए उत्तम शैया पर सोकर नींद लेना, जीवन धारण के लिए स्वादिष्ट अन्न खाना अथवा दूसरे दूसरे सुखों को भोगना कैसे संभव हो सकता है? गोह, देखो, संपूर्ण देवता और असुर मिलकर भी युद्ध में जिनके वेग को नहीं सह सकते, वे ही shri Ram इस समय सीता के साथ तिनको पर सो रहे हैं। महान तप और नाना प्रकार के परिश्रम साध्य उपायों द्वारा जो ये महाराज दशरथ को अपने समान उत्तम लक्षणों से युक्त ज्येष्ठ पुत्र के रूप में प्राप्त हुए हैं, उन्हीं इन shri Ram के वन में आ जाने से राजा दशरथ अधिक काल तक जीवित नहीं रह सकेंगे। जान पड़ता है निश्चय ही पृथ्वी अब शीघ्र विधवा हो जाएगी। अवश्य अब रनिवास की स्त्रियाँ बड़े ज़ोर से आर्तनाद करके अधिक श्रम के कारण अब चुप हो गई होंगी और राजमहल का भी वह हाहाकार इस समय शांत हो गया होगा। महारानी कौशल्या, राजा दशरथ तथा मेरी माता सुमित्रा, ये सब लोग आज की इस रात तक जीवित रह सकेंगे या नहीं, ये मैं नहीं कह सकता। शत्रुघ्न की बाट देखने के कारण संभव है मेरी माता सुमित्रा जीवित रह जाए, परंतु पुत्र के विरह से दुख में डूबी हुई वीर जननी कौशल्या अवश्य नष्ट हो जाएगी। महाराज की इच्छा थी कि shri Ram को राज्य पर अभिषिक्त करूँ। अपने उस मनोरथ को ना पाकर shri Ram को राज्य पर स्थापित किए बिना ही हाय मेरा सब कुछ नष्ट हो गया, नष्ट हो गया, ऐसा कहते हुए मेरे पिताजी अपने प्राणों का परित्याग कर देंगे। उनकी उस मृत्यु का समय उपस्थित होने पर जो लोग वहाँ रहेंगे और मेरे मरे हुए पिता महाराज दशरथ का सभी प्रेत कार्यों में संस्कार करेंगे, वे ही सफल मनोरथ और भाग्यशाली हैं। यदि पिताजी जीवित रहे तो रमणीय चबूतरों और चौराहों के सुंदर स्थानों से युक्त पृथक पृथक बने हुए विशाल राजमार्गों से अलंकृत, धनकों की अटल्लिकाओं और देव मंदिरों एवं राजभवनों से संपन्न, सब प्रकार के रत्नों से विभूषित, हाथियों, घोड़ों और रथों के आवागमन से भरी हुई, विविध वाद्यों की ध्वनियों से निनादित, समस्त कल्याणकारी वस्तुओं से भरपूर, हृष्ट पुष्ट मनुष्यों से व्याप्त, पुष्प वाटिकाओं और उद्यानों से परिपूर्ण तथा सामाजिक उत्सव से शोभित हुई मेरे पिता की राजधानी अयोध्यापुरी में जो लोग विचरेंगे वास्तव में वे ही सुखी हैं।
क्या वनवास की इस अवधि के समाप्त होने पर कुशल लौटे हुए सत्य प्रतीक shri Ram के साथ हम लोग अयोध्यापुरी में प्रवेश कर सकेंगे? इस प्रकार विलाप करते हुए महामनस्वी राजकुमार लक्ष्मण की वह सारी रात जागते ही बीत गई। प्रातःकाल निर्मल सूर्योदय होने पर मैंने भगीरथी के तट पर वट के दूध से उन दोनों के केशों को जटा का रूप दिलवाया। उन्होंने सुखपूर्वक पार उतारा। सिर पर जटा धारण करके वलकल एवं चीर वस्त्र पहने हुए महाबली शत्रु संतापी shri Ram और लक्ष्मण दो गज यूथपतियों के समान शोभा पाते थे। वे सुंदर तरकश और धनुष धारण किए इधर उधर देखते हुए सीता के साथ चले गए। इस प्रकार श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष Ramayan आदि काव्य के अयोध्या कांड में छियासीवां सर्ग पूर्ण हुआ। Shrimad Valmiki Ramayan के सत्ताईसवें सर्ग में भरत की मूर्छा से गोह, शत्रुघ्न और माताओं का दुखी होना, होश में आने पर भरत का गोह से shri Ram आदि के भोजन और शयन आदि के विषय में पूछना और गोह का उन्हें सब बातें बताना। गोह का shri Ram के जटा धारण आदि से संबंध रखने वाला अत्यंत अप्रिय वचन सुनकर भरत चिंताग्रस्त हो गए। जिन shri Ram के विषय में उन्होंने अप्रिय बात सुनी थी, उन्हीं का वे चिंतन करने लगे। उन्हें यह चिंता हो गई कि अब मेरे मनोरथ पूर्ण नहीं हो सकेगा। shri Ram ने जब जटा धारण कर ली, तब वे शायद ही लौटे। भरत सुकुमार होने के साथ ही महान बलशाली थे। उनके कंधे सिंह के समान थे, भुजाएँ बड़ी बड़ी और नेत्र विकसित कमल के समान सदृश थे, सुंदर थे। उनकी अवस्था तरुण थी और वे देखने में बड़े मनोरम थे। उन्होंने गोह की बात सुनकर दो घड़ी तक किसी प्रकार धैर्य धारण किया, फिर उनके मन में बड़ा दुख हुआ। वे अंकुश से विदे हुए हाथी के समान अत्यंत व्यथित होकर सहसा दुख से शिथिल एवं मूर्छित हो गए। भरत को मूर्छित हुआ देखकर गोह के चेहरे का रंग उड़ गया। वह भूकंप के समय मथित हुए वृक्ष की भांति वहाँ व्यथित हो उठा। शत्रुघ्न भरत के पास ही बैठे थे। वे उनकी वैसी अवस्था देख उन्हें हृदय से लगाकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगे और शोक से पीड़ित होकर अपनी सुध बुध खो बैठे। तदनंतर भरत की सभी माताएँ वहाँ आ पहुँची। वे पति वियोग के दुख से दुखी, उपवास करने के कारण दुर्बल और दीन हो रही थी। भूमि पर पड़े हुए भरत को उन्होंने चारों ओर से घेर लिया और सब की सब रोने लगी। कौशल्या का हृदय तो दुख से और भी कातर हो उठा। उसने भरत के पास जाकर उसे अपनी गोद में चिपका लिया। जैसे वत्सला गौ अपने बछड़े को गले से लगाकर चाटती है, उसी तरह शोक से व्याकुल हुई तपस्विनी कौशल्या ने भरत को गोद में लेकर रोते रोते पूछा, बेटा, तुम्हारे शीर का कोई रोग तो कष्ट नहीं पहुँचा रहा। अब इस राजवंश का जीवन तुम्हारे ही अधीन है। बस मैं तुम्ही को देखकर जी रही हूँ। shri Ram लक्ष्मण के साथ वन में चले गए और महाराज दशरथ स्वर्गवासी हो गए। अब एकमात्र तुम ही हम लोगों के रक्षक हो। बेटा, सच बताओ, तुमने लक्ष्मण के संबंध में अथवा मुझे एक ही पुत्र वाली माँ के बेटे वन में सीता सहित गए हुए shri Ram के विषय में कोई अप्रिय बात तो नहीं सुनी है? दो ही घड़ी में जब महायशस्वी भरत का चित्त स्वस्थ हुआ, तब उन्हें रोते रोते ही कौशल्या को सांत्वना दी और कहा, माँ घबराओ मत, मैंने कोई अप्रिय बात नहीं सुनी है। फिर निषाद राज गुह से इस प्रकार पूछा, गुह, उस दिन रात में मेरे भाई shri Ram कहाँ ठहरे थे? सीता कहाँ थी और लक्ष्मण कहाँ रहे? उन्होंने क्या भोजन करके कैसे बिछौनों पर शयन किया था? ये सब बातें मुझे बताओ। ये प्रश्न सुनकर निषाद राज गुह बहुत प्रसन्न हुआ और उसने अपने प्रिय एवं हितकारी अतिथि shri Ram के आने पर उनके प्रति जैसा बर्ताव किया था वह सब बताते हुए भरत से कहा, मैंने भांति भांति के अन्न, अनेक प्रकार के खाद्य पदार्थ और कई तरह के फल श्री रामचंद्र जी के पास भोजन के लिए प्रचुर मात्रा में पहुंचाए। सत्य प्रकार में shri Ram ने मेरी दी हुई सब वस्तुएं स्वीकार तो की, किंतु क्षत्रिय धर्म का स्मरण करते हुए उनको ग्रहण नहीं किया, मुझे आदरपूर्वक लौटा दिया। फिर उन महात्मा ने हम सब लोगों को समझाते हुए कहा, सखे, हम जैसे शत्रु को किसी से कुछ लेना नहीं चाहिए, अपितु सदा देना ही चाहिए। सीता सहित shri Ram ने उस रात में उपवास ही किया। लक्ष्मण तो जल ले आए थे, केवल उसी को उन महात्मा ने पिया। उनके पीने से बचा हुआ जल लक्ष्मण ने ग्रहण किया। जलपान के पहले उन तीनों ने मौन एवं एकाग्रचित होकर संध्या उपासना की थी। तदनंतर लक्ष्मण ने स्वयं कुश लाकर श्री रामचंद्र जी के लिए शीघ्र ही सुंदर बिछौना बिछाया। उस सुंदर बिस्तर पर जब सीता जी के साथ shri Ram विराजमान हुए, तब लक्ष्मण उन दोनों के चरण पखार कर वहां से दूर हट गए। यही वह उंगदी वृक्ष की जड़ है और यही वह तृण है जहां shri Ram और सीता दोनों ने रात्रि में शयन किया था। शत्रु संतापी लक्ष्मण अपनी पीठ पर बाणों से भरे दो तरकश बांधे, दोनों हाथों की उंगलियों में दस्ताने पहने और महान धनुष चढ़ाए shri Ram के चारों ओर घूम घूम कर केवल पहरा देते हुए रात भर खड़े रहे। तदनंतर मैं भी उत्तम बाण और धनुष लेकर वहां आ खड़ा हुआ जहां लक्ष्मण थे। उस समय अपने बंधु बांधवों के साथ जो निद्रा और आलस्य का त्याग करके धनुष बाण लिए सदा सावधान रहे, मैं देवराज इंद्र के समान तेजस्वी shri Ram की रक्षा करता रहा। इस प्रकार श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष Ramayan आदि काव्य के अयोध्या कांड में सत्तासीवां सर्ग पूर्ण हुआ। अट्ठाईसवां सर्ग।
निषाद राज की सारी बातें ध्यान से सुनकर मंत्रियों सहित भरत ने इंगुदी वृक्ष की जड़ के पास आकर श्री रामचंद्र जी की शैया का निरीक्षण किया। फिर उन्हें समस्त माताओं से कहा, यही महात्मा shri Ram ने भूमि पर शयन करके रात्रि व्यतीत की थी। यही वह कुछ समूह है जो उनके अंगों से विमर्दित हुआ था। महाराजों के कुल में उत्पन्न हुए परम बुद्धिमान महाभाग राजा दशरथ ने जिन्हें जन्म दिया था, वे shri Ram इस तरह भूमि पर शयन करने के योग्य नहीं हैं। जो पुरुष सिंह shri Ram मुलायम मृग चरम की विशेष चादर से ढके हुए तथा अच्छे अच्छे बिछौनों के समूह से सजे हुए पलंग पर सदा सोए आए हैं, वे इन समय पृथ्वी पर कैसे शयन करते होंगे? जो सदा विमानाकार प्रसादों के श्रेष्ठ भवनों और अटलिकाओं में सोते आए हैं तथा जिनकी फर्श सोने और चांदी की बनी हुई हैं, जो अच्छे बिछौनों से शोभित हैं, पुष्प राशि से विभूषित होने के कारण जिनकी विचित्र शोभा होती है, जिनमें चंदन और अग्रु के सुगंध फैलाई रहती है, जो श्वेत बादलों के समान उज्जवल कांति धारण करते हैं, जिनमें शुक समूह का कलरव होता रहता है, जो शीतल है एवं कपूर आदि के सुगंध से व्याप्त होते हैं, जिनकी दीवारों पर स्वर्ण का काम किया गया है तथा जो ऊंचाई में मेरु पर्वत के समान जान पड़ते हैं, ऐसे सर्वोत्तम राजमहलों में जो निवास कर चुके हैं, वे shri Ram वन में पृथ्वी पर कैसे सोते होंगे? जो गीतों और वाद्यों की ध्वनियों से, श्रेष्ठ आभूषणों की झनकारों से तथा मृदंगों के उत्तम शब्दों से सगा जगाते जाते थे, बहुत से वंदी जन गण समय समय पर जिनको वंदना करते थे, सूत और मागध अनुरूप गाथाओं और स्तुतियों से जिनको जगाते थे, वे शत्रु संतापी shri Ram अब भूमि पर कैसे शयन करते होंगे? ये बात जगत में विश्वास के योग्य नहीं है। मुझे ये सत्य नहीं प्रतीत होती। मेरा अंतःकरण अवश्य मोहित हो रहा है। मुझे तो ऐसे मालूम होता है कि ये कोई स्वप्न है। निश्चय ही काल के समान प्रबल कोई दूसरा देता नहीं है, जिसके प्रभाव से दशरथ नंदन shri Ram को भी इस प्रकार भूमि पर सोना पड़ा। उस काल के ही प्रभाव से विधेय राज की परम सुंदरी पुत्री और महाराज दशरथ की प्यारी पुत्र वधु सीता भी पृथ्वी पर शयन करती है। यही मेरे बड़े भाई की शैया है, यही उन्होंने करवटें बदली थी। इस कठोर विधि पर उनका शुभ शयन हुआ था, जहां उनके अंगों से कुचला गया सारा तृण अभी भी पड़ा है। जान पड़ता है शुभ लक्षणा सीता शैया पर आभूषण पहने ही सोई थी, क्योंकि यहाँ यत्र तत्र स्वर्ण के कण सटे दिखाई देते हैं। यहाँ उस समय सीता की चादर उलझ गई थी, ये साफ दिखाई दे रहा है, क्योंकि यहाँ सटे हुए यह रेशम के तागे चमक रहे हैं। मैं समझता हूं कि पति की शैया कोमल हो या कठोर, साध्वी स्त्रियों के लिए वही सुखदायिनी होती है।
तभी तो वह तपस्विनी एवं सुकुमारी बाला सती साधी मिथिलेश कुमारी सीता यहाँ दुख का अनुभव नहीं कर रही है। हाय, मैं मर गया, मेरा जीवन व्यर्थ है, मैं बड़ा क्रूर हूँ, जिसके कारण सीता सहित shri Ram को अनाथ की भांति ऐसी शैया पर सोना पड़ता है। जो चक्रवर्ती सम्राट के कुल में उत्पन्न हुए हैं, समस्त लोगों को सुख देने वाले हैं तथा सबका प्रिय करने में तत्पर रहते हैं, जिनका शीर नीले कमल के समान श्याम, आंखें लाल और दर्शन सबको प्रिय लगने वाले हैं तथा जो सुख भोगने के ही योग्य हैं, दुख भोगने के कदापि योग्य नहीं हैं, वे ही श्री रघुनाथ जी परम उत्तम प्रिय राज्य का परित्याग करके इसमें पृथ्वी पर शयन करते हैं। उत्तम लक्षणों वाले लक्ष्मण ही धन्य एवं बड़भागी हैं, जो संकट के समय बड़े भाई shri Ram के साथ रहकर उनकी सेवा करते हैं। निश्चय ही विधेय नंदिनी सीता भी कृतार्थ होगी, जिन्होंने पति के साथ वन का अनुसरण किया। हम सब लोग उन महात्मा shri Ram से बिछुड़कर संशय में पड़ गए हैं। हमें यह संदेह होने लगा है कि shri Ram हमारी सेवा स्वीकार करेंगे या नहीं। महाराज दशरथ स्वर्गलोक को गए और shri Ram वनवासी हो गए। ऐसी दिशा में ये पृथ्वी बिना नाविक की नौका के समान मुझे सुनी सी प्रतीत हो रही है। वन में निवास करने पर भी उन्हीं shri Ram के बाहुबल से सुरक्षित हुई इस वसुंधरा को कोई शत्रु मन से भी नहीं लेना चाहता है। इस समय अयोध्या की चार द्वारे की सब ओर से रक्षा का कोई प्रबंध नहीं है। हाथी और घोड़े बंधे नहीं रहते हैं, खुले विचरते हैं। नगर द्वार का फाटक खुला ही रहता है। सारी राजधानी आरक्षित है। सेना में हर्ष और उत्साह का अभाव है। समस्त नगरी रक्षों से सुनी सी जान पड़ती है। संकट में पड़ी हुई है, रक्षों के अभाव से आवरण रहित हो गई है, तो भी शत्रु विष मिश्रित भोजन की भांति इसे ग्रहण करने की इच्छा नहीं करते हैं। shri Ram के बाहुबल से ही इसकी रक्षा हो रही है। आज से मैं भी पृथ्वी पर अथवा तिनको पर ही सोऊंगा, फल मूल का ही भोजन करूंगा और सदा वलकल वस्त्र तथा जटा धारण किए रहूंगा। वनवास के जितने दिन बाकी हैं उतने दिनों तक मैं ही वहां सुखपूर्वक निवास करूंगा। ऐसा होने से आर्य shri Ram की की हुई प्रतिज्ञा झूठी नहीं होगी। भाई के लिए वन में निवास करते समय शत्रुघ्न मेरे साथ रहेंगे और मेरे बड़े भाई श्री राम लक्ष्मण को साथ लेकर अयोध्या का पालन करेंगे। अयोध्या में ब्राह्मण लोग ककुत्स्थ कुलभूषण shri Ram का अभिषेक करेंगे। क्या देवता मेरे इस मनोरथ को सफल करेंगे? मैं उनके चरणों पर मस्तक रखकर उन्हें मनाने की चेष्टा करूंगा। यदि मेरे बहुत कहने पर भी वे लौटने को राजी नहीं होंगे तो उन वनवासी shri Ram के साथ मैं भी दीर्घ काल तक वहीं निवास करूंगा। वे मेरी उपेक्षा नहीं करेंगे।
इस प्रकार श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष Ramayan आदि काव्य के अयोध्या कांड में अट्ठासीवां सर्ग पूर्ण हुआ। नवासवें सर्ग में श्रृंगवेरपुर में ही गंगा के तट पर रात्रि बिताकर रघुकुल नंदन भरत प्रातःकाल उठे और शत्रुघ्न से इस प्रकार बोले, शत्रुघ्न उठो, क्या सो रहे हो? तुम्हारा कल्याण हो, तुम निषाद राज गुह को शीघ्र बुला लाओ, वही हमें गंगा के पार उतारेगा। उससे इस प्रकार प्रेरित होने पर शत्रुघ्न ने कहा, भैया मैं भी आपकी ही भांति आर्य shri Ram का चिंतन करता हुआ जाग रहा हूं, सोता नहीं हूं। वे दोनों पुरुष सिंह जब इस प्रकार परस्पर बातचीत कर रहे थे, उसी समय गोह उपयुक्त वेला में आ पहुंचा और हाथ जोड़कर बोला, ककुत्स्थ कुलभूषण भरत जी, इस नदी के तट पर आप रात में सुख से रहे हैं ना? सेना सहित आपको यहाँ कोई कष्ट तो नहीं हुआ? आप सर्वथा निरोग हैं ना? गुह के स्नेहपूर्वक कहे गए इस वचन को सुनकर shri Ram के अधीन रहने वाले भरत ने यह कहा, बुद्धिमान निषाद राज, हम सब लोग की रात बड़े सुख से बीती है। तुमने हमारा बड़ा सत्कार किया। अब ऐसी व्यवस्था करो जिससे तुम्हारे मल्लाह बहुत सी नौकाओं द्वारा हमें गंगा के पार उतार दे। भरत का यह आदेश सुनकर गोह तुरंत अपने नगर में गया और भाई बंधुओं से बोला, उठो जागो, सदा तुम्हारा कल्याण हो, नौकाओं को खींचकर घाट पर ले आओ। भरत की सेना को गंगा जी के पार उतारूंगा। गोह के इस प्रकार कहने पर अपनी राजा की आज्ञा से सभी मल्लाह शीघ्र ही उठ खड़े हुए और चारों ओर से पांच सौ नौकाएं एकत्र कर लाए। इस सब के अतिरिक्त कुछ स्वस्तिक नाम से प्रसिद्ध नौकाएं थी, जो स्वस्तिक के चिन्हों से अलंकृत होने के कारण उन्हीं चिन्हों से पहचानी जाती थी। उन पर ऐसी पताकाएं फहरा रही थी जिनमें बड़ी बड़ी घंटियां लटक रही थी। स्वर्ण आदि के बने हुए चित्रों से उन नौकाओं की विशेष शोभा हो रही थी। उनमें नौका खेने के लिए बहुत से डांड लगे हुए थे और चतुर नाविक उन्हें चलाने के लिए तैयार बैठे थे। वे सभी नौकाएं बड़ी मजबूत बनी थी। उन्हीं में से एक कल्याण में नाव गोह स्वयं लेकर आया, जिसमें श्वेतकालीन बिछे हुए थे तथा उस स्वास्तिक नाम वाली नाम पर मांगलिक शब्द हो रहा था। उस पर सबसे पहले पुरोहित, गुरु और ब्राह्मण बैठे। तत्पश्चात उस पर भरत, महाबली शत्रुघ्न, कौशल्या, सुमित्रा, कैकेयी तथा राजा दशरथ की भी जो अन्य रानियां थी वे सब सवार हुई। तदंतर राज परिवार की दूसरी स्त्रियां बैठी। गाड़ियों तथा क्रय विक्रय की सामग्रियां दूसरी दूसरी नावों पर लादी गई।
कुछ सैनिक बड़ी बड़ी मशालें जलाकर अपने खेमों में छोटी ही वस्तुओं को संभालने लगे। कुछ लोग शीघ्रतापूर्वक घाट पर उतरने लगे और बहुत से सैनिक अपने अपने सामान को ये मेरा है, ये मेरा है, इस तरह पहचान कर उठाने लगे। उस समय जो महान कोलाहल मचा, वे आकाश में गूंज उठा। उस, उन सभी नावों पर पताकाएँ फहरा रही थी। सबके ऊपर खेने वाले कई मल्लाह बैठे थे। वे सब नौकाएँ उस समय चढ़े हुए मनुष्य को तीव्र गति से पार ले जाने लगी। कितनी ही नौकाएँ केवल स्त्रियों से भरी थी। कुछ नावों पर घोड़े थे और कुछ नौकाएँ गाड़ियों, उनमें जोते जाने वाले घोड़े, खच्चर, बैल आदि वाहनों तथा बहुमूल्य रत्न आदि को ढो रही थी। वे दूसरे तट पर पहुंचकर वहाँ लोगों को उतारकर जब लौटी, उस समय मल्लाह बंधु जल में उनकी विचित्र गतियों का प्रदर्शन करने लगे। वैजंती पताकाओं से शोभित होने वाले हाथी महावतों से प्रेरित होकर स्वयं ही नदी पार करने लगे। उसमें वे पंखधारी परतों के समान प्रतीत होते थे। कितने ही मनुष्य नाव पर बैठे थे और कितने ही बाँस तथा तिनकों में बने हुए बेड़ों पर सवार थे। कुछ लोग बड़े बड़े कलशों, कुछ छोटे घड़ों, कुछ अपनी बाहों से ही तैर कर पार हो रहे थे। इस प्रकार मल्लाहों की सहायता से वह सारी पवित्र सेना गंगा के पार उतर गई। फिर वह स्वयं मैत्र नामक मुहूर्त में उत्तम प्रयागवन की ओर प्रस्थित हो गई। वहाँ पहुंचकर महात्मा भरत सेना को सुखपूर्वक विश्राम की आज्ञा दे, उसे प्रयागवन में ठहराकर स्वयं ऋत्विज्ञों तथा राज्यसभा के सदस्यों के साथ ऋषि श्रेष्ठ भरद्वाज का दर्शन करने के लिए गए। देव पुरोहित महात्मा ब्राह्मण भरद्वाज मुनि के आश्रम पर पहुंचकर भरत ने उन विप्र शिरोमणि के रमणीय एवं विशाल वन को देखा, जो मनोहर पर्णशालाओं तथा वृक्षावालियों से शोभित था। इस प्रकार वाल्मीकि निर्मित आर्ष Ramayan आदि काव्य में अयोध्या कांड में नवासवां सर्ग पूर्ण हुआ। Shrimad Valmiki Ramayan के अयोध्या कांड के नब्बेवां सर्ग में भरत और भरद्वाज मुनि की भेंट एवं बातचीत तथा मुनि का अपने आश्रम पर ही ठहरने का आदेश देना। धर्म के ज्ञाता नर श्रेष्ठ भरत ने भरद्वाज आश्रम के पास पहुंचकर अपने साथ के सब लोगों को आश्रम से एक कोस इधर ही ठहरा दिया था और अपने भी अस्त्र शस्त्र तथा राजोचित वस्त्र उतारकर वहीं रख दिए थे। केवल दो रेशमी वस्त्र धारण करके पुरोहित को आगे किए वे मंत्रियों के साथ पैदल ही वहाँ पर गए। आश्रम में प्रवेश करके जहाँ दूर से ही मुनिवर भरद्वाज का दर्शन होने लगा, वहीं उन्होंने उन मंत्रियों को खड़ा कर दिया और पुरोहित वशिष्ठ जी को आगे करके वे पीछे पीछे ऋषि के पास गए।
महर्षि वशिष्ठ को देखते ही महातपस्वी भरद्वाज आसन से उठ खड़े हुए और शिष्यों से शीघ्रता पूर्वक अर्ध ले आने को कहा। फिर वे वशिष्ठ से मिले। तत्पश्चात भरत ने उनके चरणों में प्रणाम किया। महातेजस्वी भरद्वाज समझ गए कि ये राजा दशरथ के पुत्र हैं। धर्मज्ञ ऋषि ने क्रमशः वशिष्ठ और भरत को अर्घ्य, पाद्य तथा फल आदि निवेदन करके उन दोनों के कुल का कुशल समाचार पूछा। इसके बाद अयोध्या, सेना, खजाना, मित्रवर्ग तथा मंत्रिमंडल का हाल पूछा। राजा दशरथ की मृत्यु का वृत्तांत वे जानते थे, इसलिए उसके विषय में उन्होंने कुछ नहीं पूछा। वशिष्ठ और भरत ने भी महर्षि के शीर, अग्निहोत्र, शिष्यवर्ग, पेड़ पत्ते और मृग पक्षी आदि का कुशल समाचार पूछा। महायशस्वी भरद्वाज सब ठीक है ऐसा कहकर shri Ram के प्रति स्नेह होने के कारण भरत से इस प्रकार बोले, तुम तो राज्य कर रहे हो ना, तुम्हें यहाँ आने की क्या आवश्यकता पड़ गई? ये सब मुझे बताओ, क्योंकि मेरा मन तुम्हारी ओर से शुद्ध नहीं हो रहा है। मेरा विश्वास तुम पर नहीं जमता है। जो शत्रुओं का नाश करने वाला है, जिस आनंद वर्धक पुत्र को कौशल्या ने जन्म दिया है तथा तुम्हारे पिता ने स्त्री के कारण जिस महायशस्वी पुत्र को चौदह वर्षों तक वन में रहने की आज्ञा देकर उसे भाई और पत्नी के साथ दीर्घ काल के लिए वन में भेज दिया है, उस निरपराध shri Ram और उसके छोटे भाई लक्ष्मण का तुम अकंटक राज्य भोगने की इच्छा से कोई अनिष्ट तो नहीं करना चाहते हो? भरद्वाज के ऐसा कहने पर दुख के कारण भरत की आंखें डबडबाई। वे लड़खड़ाती हुई वाणी में उनसे इस प्रकार बोले, भगवान, यदि आप पूज्यपाद महर्षि भी मुझे ऐसा समझते हैं तब तो मैं हर तरह से मारा गया। ये मैं निश्चित रूप से जानता हूं कि shri Ram के वनवास में मेरी ओर से कोई अपराध नहीं हुआ है, अतः आप मुझसे ऐसी कठोर बात मत कहें। मेरी आड़ लेकर मेरी माता ने जो कुछ कहा था या किया है वह मुझे अभिष्ट नहीं है। मैं इससे संतुष्ट नहीं हूं और न माता की उस बात को स्वीकार ही करता हूं। मैं तो उन पुरुष सिंह shri Ram को प्रसन्न करके अयोध्या में लौटा लाने और उनके चरणों की वंदना करने के लिए जा रहा हूं। इसी उद्देश्य से मैं यहाँ आया हूँ। ऐसा समझकर आपको मुझ पर कृपा करनी चाहिए। भगवान, आप मुझे बताइए कि इस समय महाराज shri Ram कहाँ हैं? इसके बाद वशिष्ठ आदि ऋत्विकों ने भी यह प्रार्थना की कि भरत का कोई अपराध नहीं है, आप इन पर प्रसन्न हो जाइए। तब भगवान भरद्वाज ने प्रसन्न होकर भरत से कहा, पुरुष सिंह, तुम रघुकुल में उत्पन्न हुए हो, तुम में गुरुजनों की सेवा, इंद्रिय संयम तथा श्रेष्ठ पुरुषों के अनुसरण का भाव होना उचित है। तुम्हारे मन में जो बात है उसे मैं जानता हूँ, तथापि मैंने इसलिए पूछा कि तुम्हारा ये भाव और भी दृढ़ हो जाए और तुम्हारी कीर्ति का अधिकाधिक विस्तार हो। मैं सीता लक्ष्मण सहित धर्मज्ञ shri Ram का पता जानता हूँ। ये तुम्हारे भ्राता श्री रामचंद्र महापर्वत चित्रकूट पर निवास करते हैं। अब कल तुम उस स्थान की यात्रा करना, आज अपने मंत्रियों के साथ इस आश्रम में ही रहो। महाबुद्धिमान भरत, तुम मेरी इस अभीष्ट वस्तु को देने में समर्थ हो, अतः मेरी ये अभिलाषा पूर्ण करो। तब जिनके स्वरूप एवं स्वभाव का परिचय मिल गया था, उन उदार दृष्टि वाले भरत ने तथास्तु कहकर मुनि की आज्ञा शिरोधार्य की तथा उन राजकुमार ने उस समय रात को उस आश्रम में ही निवास करने का निश्चय किया। इस प्रकार श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष Ramayan आदि काव्य के अयोध्याकांड में नब्बेवां सर्ग पूर्ण हुआ। इक्यानवा सर्ग में भरद्वाज मुनि के द्वारा सेना सहित भरत का दिव्य सत्कार। जब भरत ने उस आश्रम में ही निवास का दृढ़ निश्चय कर लिया, तब मुनि ने कैकेयी कुमार भरत को अपना आतिथ्य ग्रहण करने के लिए न्योता दिया। यह सुनकर भरत ने उनसे कहा, मुनि, वन में जैसा आतिथ्य सत्कार संभव है, ये तो आप पाद्य अर्घ फल मूल आदि देकर कर ही चुके। उनके ऐसा कहने पर भरद्वाज जी भरत से हंसते हुए से बोले, भरत, मैं जानता हूँ मेरे प्रति तुम्हारा प्रेम है, अतः मैं तुम्हें कुछ जो कुछ दूंगा उसी से तुम संतुष्ट हो जाओगे, किंतु इससे मैं तुम्हारी सेना को भोजन कराना चाहता हूँ। नरश्रेष्ठ, इससे मुझे प्रसन्नता होगी और जिस तरह मुझे प्रसन्नता हो वैसा कार्य तुम्हें अवश्य करना चाहिए। पुरुष प्रवर, तुम अपनी सेना को किस लिए इतनी दूर छोड़कर यहाँ आए हो? सेना सहित यहाँ क्यों नहीं आए? जब भरत ने हाथ जोड़कर उस तपोवन मुनि को उत्तर दिया, भगवान, मैं आपके ही भय से सेना के साथ यहाँ नहीं आया। प्रभु, राजा और राजपुत्र को चाहिए कि वे सभी देशों में प्रयत्नपूर्वक तपस्वी जनों को दूर छोड़कर रहे, क्योंकि उनके द्वारा उन्हें कष्ट पहुंचाने की संभावना रहती है। भगवान, मेरे साथ बहुत से अच्छे अच्छे घोड़े, मनुष्य और मतवाले गजराज हैं, जो बहुत बड़े भूभाग को ढककर मेरे पीछे पीछे चलते हैं।
वे आश्रम के वृक्ष, जल, भूमि और पर्णशालाओं को हानि न पहुंचाएँ, इसलिए मैं यहाँ अकेला ही आया हूँ। तदनंतर उन महिषी ने आज्ञा दी कि सेना को यहीं लिया। तब भरत ने सेना को वहीं बुलवा लिया। इसके बाद मुनिवर भरद्वाज ने अग्निशालाओं में प्रवेश करके जल का आचमन किया और होठ पोंछकर भरत के आतिथ्य सत्कार के लिए विश्वकर्मा आदि का आवाहन किया। वे बोले, मैं विश्वकर्मा त्वष्टा देवता का आवाहन करता हूँ। मेरे मन में सेना सहित भरत का आतिथ्य सत्कार करने की इच्छा हुई है। इसमें मेरे लिए वे आवश्यक प्रबंध करें। जिनके अगुवा इंद्र हैं, उन तीन लोकपालों का अर्थात इंद्र सहित यम, वरुण और कुबेर नामक देवताओं का मैं आवाहन करता हूँ। इस समय भरत का आतिथ्य सत्कार करना चाहता हूँ। इससे मेरे लिए ये लोग अवश्य प्रबंध करें। पृथ्वी और आकाश में जो पूर्व एवं पश्चिम की ओर प्रवाहित होने वाली नदियाँ हैं, उनका भी मैं आवाहन करता हूँ। वे सब आज यहाँ पधारें। कुछ नदियाँ मैं रे प्रस्तुत करें, दूसरी अच्छी तरह तैयार की हुई सुरा ले आवें और अन्य नदियाँ ईख के पूर्वों में होने वाले रस की भांति मधुर एवं शीतल जल तैयार करके रखें। मैं विश्वावसु, हा हा और who who आदि देव गंधर्वों तथा उनके साथ समस्त अप्सराओं का भी आवाहन करता हूँ। घृताची, विश्वाची, मित्रकेशी, अलम्बुषा, नागदत्ता, हेमा, सोमा और अद्रिकृत स्थली अथवा पर्वत पर निवास करने वाली सोमा का भी मैं आवाहन करता हूँ। जो अप्सराएँ इंद्र की सभा में उपस्थित होती हैं तथा जो देवांगनाएँ ब्रह्मा जी की सेवा में जाया करती हैं, उन सब का मैं तुम्बरु के साथ आवाहन करता हूँ। वे अलंकारों और नृत्य गीत के लिए अपेक्षित अन्य उपकरणों के साथ यहाँ पधारें। उत्तर कुरुवर्ष में जो दिव्य चैत्ररथ नामक वन है, जिसमें दिव्य वस्त्र और आभूषण ही वृक्षों के पत्ते हैं और दिव्य नारियाँ ही फल हैं, कुबेर का वह सनातन दिव्य वन यहीं आ जाए। यहाँ भगवान सोम मेरे आतिथ्यों के लिए उत्तम अन्न, नाना प्रकार के भक्ष्य, भोज्य, ले और चोष्य की प्रचुर मात्रा में व्यवस्था करे।
वृक्षों से तुरंत चुने गए नाना प्रकार के पुष्प, मधु आदि पेय पदार्थ तथा नाना प्रकार के फलों के गूदे भी भगवान सोम यहाँ प्रस्तुत करें। इस प्रकार उत्तम व्रत का पालन करने वाले भारद्वाज मुनि ने एकाग्र चित्त और अनुपम तेज से संपन्न होकर शिक्षा अर्थात शिक्षा शास्त्र में बताई गई उच्चारण विधि और व्याकरण शास्त्रों के प्रकृति प्रत्यय संबंधी स्वर से युक्त वाणी में उन सब का आवाहन किया। इस तरह आवाहन करके मुनि पूर्व अभिमुख होकर हाथ जोड़े मन ही मन ध्यान करने लगे। उनके स्मरण करते ही वे सभी देवता एक एक करके वहां पर आ पहुंचे। फिर तो वहां मलय और दुर्धर नामक पर्वतों का स्पर्श करके बहने वाली अत्यंत प्रिय और सुखदायिनी हवा धीरे धीरे चलने लगी, जो स्पर्श मात्र से शीर के पसीनों को सुखा देने वाली थी। तत्पश्चात मेघगण दिव्य पुष्पों की वर्षा करने लगे। संपूर्ण दिशाओं में देवताओं की धुंधियों का मधुर शब्द सुनाई देने लगा। उत्तम वायु चलने लगी। अप्सराओं के समुदायों का नृत्य होने लगा। देव गंधर्व गाने लगे और सब और वीणाओं की स्वर लहरियां फैल गई। संगीत का वह शब्द पृथ्वी, आकाश और प्राणियों के कर्ण कुहारों में प्रविष्ट होकर गूंजने लगा। आरोह अवरोह से युक्त वह शब्द कोमल एवं मधुर था। समताल से विशिष्ट और लय गुण से संपन्न था। इस प्रकार मनुष्यों के कानों को सुख देने वाला वह दिव्य शब्द हो रहा था कि भरत की सेना को विश्वकर्मा का निर्माण कौशल दिखाई पड़ा। चारों ओर पांच योजन तक की भूमि समतल हो गई। उस पर नीलम और वैदुर्यमणि के समान नाना प्रकार की घनी घास छा रही थी। स्थान स्थान पर बेल, कैथ, कटल, आंवला, बिजोरा और आम के वृक्ष लगे हुए थे, जो फलों से शोभित हो रहे थे। उत्तर कुरुवश से दिव्य योग भोग सामग्रियों से संपन्न चित्ररथ नामक वन वहां आ गया। साथ ही वहां की रमणीय स्त्रियां भी आ पहुंची। वे बहुसंख्यम तटवर्ती वृक्षों से घिरी हुई थी। उज्जवल चार चार कमरों से युक्त गृह अथवा गृह युक्त चबूतरे तैयार हो गए। हाथी और घोड़ों के रहने के लिए शालाएं बन गई। अटल्लिकाओं तथा सत मंजिले महलों से युक्त सुंदर नगर द्वार भी निर्मित हो गए। राज परिवार के लिए बना हुआ सुंदर द्वार से युक्त दिव्य भवन श्वेत बादलों के समान शोभा पा रहा था। उसे सफेद फूलों की मालाओं से सजाया गया था और दिव्य सुगंधित जल से सींचा गया था।
वे महान चुकोना तथा बहुत बड़ा था, उसमें संकीर्णता का अनुभव नहीं होता था। उसमें सोने, बैठने और सवारियों के रहने के लिए अलग अलग साधन थे, उनके स्थान थे और वह सब प्रकार के दिव्य रस, दिव्य भोजन और दिव्य वस्त्र प्रस्तुत थे। सब तरह के अन्न और धुले हुए स्वच्छ पात्र रखे गए थे। उस सुंदर भवन में कहीं बैठने के लिए सब प्रकार के आसन उपस्थित थे और कहीं सोने के लिए सुंदर शैयाएं बिछी थी। महर्षि भरद्वाज की आज्ञा से कह के पुत्र महाबाहु भरत ने नाना प्रकार के रत्नों से भरे हुए उस महल में प्रवेश किया। उसके साथ साथ पुरोहित और मंत्री भी उसमें गए। उस भवन का निर्माण कौशल देखकर उन सब लोगों को बड़ी प्रसन्नता हुई। उस भवन में भरत ने दिव्य राज सिंहासन, चवर और छत्र भी देखे तथा वहां राजा shri Ram की भावना करके मंत्रियों के साथ उन समस्त राज्य भोग वस्तुओं की प्रदक्षिणा की। सिंहासन पर श्री रामचंद्र जी महान महाराज विराजमान हैं, ऐसी धारणा बनाकर उन्होंने shri Ram को प्रणाम किया और उस सिंहासन की भी पूजा की। फिर अपने हाथ में चंवर लेकर वे मंत्री के आसन पर जा बैठे। तत्पश्चात पुरोहित और मंत्री भी क्रमशः अपने योग्य आसनों पर बैठे। फिर सेनापति और प्रशास्त छावनी की रक्षा करने वाले भी बैठ गए। तदनंतर वहां दो ही घड़ी में भरद्वाज मुनि की आज्ञा से भरत की सेवा में नदियां उपस्थित हुई, जिनमें कीच के स्थान में खीर भरी हुई थी। उन नदियों के दोनों तटों पर ब्रह्मर्षि भरद्वाज की कृपा से दिव्य एवं रमणीय भवन प्रकट हो गए थे, जो चूने से पुते हुए थे। उसी मुहूर्त में ब्रह्मा जी की भेजी हुई दिव्य आभूषणों से विभूषित बीस हजार दिव्यांगनाएं वहां आई। इसी तरह स्वर्ण, मणि, मुक्ता और मूंगों के आभूषणों से शोभित कुबेर की भेजी हुई बीस हजार दिव्य महिलाएं भी वहां उपस्थित हुई, जिनका स्पर्श पाकर पुरुष उन्मादग्रस्त सा दिखाई देता है। इनके सिवा नंदन वन से बीस हजार अप्सराएं भी आई। नारद, तुम्बरु और गोप अपनी कांति से सूर्य के समान प्रकाशित होते थे। वे तीनों गंधर्वराज भरत के सामने गीत गाने लगे। अलम्बुषा, मित्रकेशी, पुंडरिका और वामना ये चार अप्सराएं भरद्वाज मुनि की आज्ञा से भरत के समीप नृत्य करने लगी।
जो फूल देवताओं के उद्यानों में और जो चित्ररथ वन में हुआ करते हैं, वे महर्षि भरद्वाज के प्रताप से प्रयाग में दिखाई देने लगे। भरद्वाज होने के तेज से बैल के वृक्ष मृदंग बजाते, बहेड़े के पेड़ शम्या नामक ताल देते और पीपल के वृक्ष वहाँ नृत्य करते थे। तंत्र देवदार, ताल, तिलक और तमाल नामक वृक्ष कुबड़े और बोने बनकर बड़े हर्ष के साथ भरत की सेवा में उपस्थित हुए। शिशंपा, आमलकी और जम्बू आदि स्त्रीलिंग वृक्ष तथा मालती, मलका और जाति आदि वन की लताएँ नारी का रूप धारण करके भरद्वाज मुनि के आश्रम में आ बसी। वे भरत के सैनिकों को पुकार पुकार कर कहती थी, मधु का पान करने वाले लोगों, लो ये मधु पान कर लो। तुम में से जिन्हें भूख लगी हो, वे सब लोग ये खीर खाओ और परम पवित्र फलों के गुद्दे भी प्रस्तुत हैं। इनका आस्वादन करो। जिसकी जो इच्छा हो वही भोजन करो। सात आठ तरनी स्त्रियाँ मिलकर एक एक पुरुष को नदी के मनोहर तटों पर उबटन लगा लगा कर नहलाती थी। बड़े बड़े नेत्रों वाली सुंदरी रमणियाँ अतिथियों का पैर दबाने के लिए आई थी। वे उनके भीगे हुए अंगों को वस्त्रों से पोंछकर शब्द शुद्ध वस्त्र धारण कराकर उन्हें स्वादिष्ट पेय अर्थात दूध आदि पिलाती थी। तत्पश्चात भिन्न भिन्न चाहने वाहनों की रक्षा में नियुक्त मनुष्यों ने हाथी, घोड़े, गधे, ऊँट और बैलों की भली भांति दाना, घास आदि का भोजन कराया। इक्ष्वाकु कुल के श्रेष्ठ योद्धाओं की सवारी में आने वाली वाहनों को वे महाबली वाहन रक्षक, जिन्हें महर्षि ने सेवा के लिए नियुक्त किया था, प्रेरणा दे देकर गन्ने के टुकड़े और मधु मिश्रित लावे खिलाते थे। घोड़े बांधने वाले सईस को अपने घोड़े का और हाथीवान को अपने हाथी का कुछ पता नहीं था। सारी सेना वहाँ मद प्रमत और आनंद मग्न प्रतीत होती थी। संपूर्ण मनवांछित पदार्थों से तृप्त होकर लाल चंदन से चर्चित हुए सैनिक अप्सराओं का संयोग पाकर इस तरह से बातें कहने लगे, अब हम अयोध्या नहीं जाएँगे, दंडकारण्य में ही भी नहीं जाएँगे। भरत से कुशल रहे, जिनके कारण हमें इस भूतल पर स्वर्ग का सुख मिला। तथा श्री रामचंद्र जी की भी सुखी रहे, जिनके दर्शन के लिए अपने आने पर हमें इस दिव्य सुख की प्राप्ति हुई।
इस प्रकार पैदल सैनिक तथा हाथी सवार, घुड़सवार, सईस और महावत आदि उस सत्कार को पाकर स्वच्छंद होकर उपयुक्त बातें कहने लगे। भरत के साथ आए हुए हज़ारों मनुष्य वहाँ का वैभव देखकर हर्ष के मारे फूले नहीं समाते थे और ज़ोर ज़ोर से कहते थे, ये शन स्वर्ग है। शास्त्रों सैनिक फूलों के हार पहनकर नाचने, हंसने और गाते हुए सब ओर दौड़ते फिरते थे। उस अमृत के समान स्वादिष्ट अन्न का भोजन कर चुकने पर भी उन दिव्य भक्ष्य पदार्थों को देखकर उन्हें पुनः भोजन करने की इच्छा हो जाती थी। दास दासियाँ, सैनिकों की स्त्रियाँ और सैनिक सब के सब नूतन वस्त्र धारण करके इस प्रकार से अत्यंत प्रसन्न हो गई। हाथी, घोड़े, गधे, ऊँट, बैल, मृग तथा पक्षी भी वहाँ पूर्ण तृप्त हो गए थे और कोई दूसरे किसी वस्तु की इच्छा नहीं करता था। उस समय वहाँ कोई भी मनुष्य ऐसा नहीं दिखाई देता था जिसके कपड़े सफ़ेद ना हो, जो भूखा या मलिन रह गया हो अथवा जिसके केश धूल से दूषित हो गए हों। अजवैन मिलाकर बनाए गए, वाराही कंद से तैयार किए गए तथा आम आदि फलों के गर्म किए हुए रस में पकाए गए उत्तम उत्तम व्यंजनों के संग्रहों सुगंध युक्त रस वाली दालों तथा श्वेत रंग के भातों से भरे हुए सहस्त्रों स्वर्ण आदि के पात्र वहाँ सब रखे हुए थे, जिन्हें फूलों की ध्वजाओं से सजाया गया था। भरत के साथ आए हुए सब लोगों को इन पात्रों को आश्चर्यचकित होकर देखा। वन के आसपास जितने कुएँ थे, उन सब में गाढ़ी स्वादिष्ट खीर भरी हुई थी। वहाँ की गौएँ कामधेनु सब प्रकार की कामनाओं को पूर्ण करने वाली हो गई थी और उस दिव्य वन के वृक्ष मधु की वर्षा करते थे। भरत की सेना में आए हुए निषाद आदि निम्न वर्ग के लोगों की तृप्ति के लिए वहाँ मधु से भरी बावड़ियाँ प्रकट होगी। वहाँ सहस्त्रों सोने के अन्न पात्र, लाखों व्यंजन पात्र और लगभग एक अरब थालियाँ संग्रहित थी। पिठर छोटे छोटे घड़े और मट के दही से भरे हुए थे और उसमें दही को सुस्वादु बनाने वाले सोठ आदि मसाले पड़े हुए थे। एक पहर पहले के तैयार किए हुए केसर मिश्रित पीत वर्ण वाले सुगंधित तक्कर के कई तालाब भरे हुए थे।
जीरा आदि मिलाए हुए तक्र अर्थात रसाल, सफ़ेद दही तथा दूध के भी कई कुंड पृथक पृथक भरे हुए थे। शक्करों के कई ढेर लगे हुए थे। स्नान करने वाले मनुष्यों को नदी के घाटों पर भिन्न भिन्न पात्रों में पीसे हुए आंवले, सुगंधित चूरन तथा और भी नाना प्रकार के स्नान उपयोगी पदार्थ दिखाई देते थे। साथ ही ढेर के ढेर दातन जो सफ़ेद कूच वाले थे, वहाँ रखे हुए थे। संपुटों में घिसे हुए सफ़ेद चंदन विद्यमान थे। इन सब वस्तुओं को लोगों ने देखा। इतना ही नहीं, वहाँ बहुत से स्वच्छ दर्पण, ढेर के ढेर वस्त्र, हज़ारों जोड़े खड़ाऊं और जूते भी दिखाई देते। काजलों सहित कजरोटे, कंधे, कूर्च, छत्र, धनुष्य, मर्म स्थानों की रक्षा करने वाले कवच आदि तथा विचित्र शैया और आसन भी वहाँ दृष्टिगोचर होते थे। गधे, ऊँट, हाथी और घोड़ों के पानी पीने के लिए कई जलाशय भरे थे, जिनके घाट बड़े सुंदर और सुखपूर्वक उतारने योग्य थे। उन जलाशयों में कमल और उत्पल शोभा पा रहे थे। उनका जल आकाश के समान स्वच्छ था तथा उनमें सुखपूर्वक तैरा जा सकता था। पशुओं के खाने के लिए वहाँ सब और नील व दुर्य मणि के समान रंग वाली हरी एवं कोमल घास की ढेरियाँ लगी थी। उन सब लोगों ने वे सारी वस्तुएँ देखी। महर्षि भरद्वाज के द्वारा सेना सहित भरत का सत्कार हुआ। वे अनिर्वचनीय आतिथ्य सत्कार अद्भुत और स्वप्न के समान था। उसे देखकर वे सब मनुष्य आश्चर्यचकित उठे थे। जैसे देवता नंदनवन में विहार करते हैं, उसी प्रकार भरद्वाज मुनि के रमणीय आश्रम में यथेष्ट क्रीड़ा विहार करते हुए उन लोगों को वह रात्रि बड़े सुख से बीती। तत्पश्चात वे नदियाँ, गंधर्व और समस्त सुंदरी अप्सराएँ भरद्वाज की आज्ञा ले जैसे आई थी, उसी प्रकार लौट गई। सवेरा हो जाने पर भी लोग उसी प्रकार मधुपान से मत एवं उन्मत्त दिखाई देते थे। उनके अंगों पर दिव्य अगरु युक्त चंदन का लेप ज्यों का त्यों दृष्टिगोचर हो रहा था। मनुष्यों के उपभोग में लाए गए नाना प्रकार के दिव्य उत्तम पुष्पहार भी उसी अवस्था में पृथक बिखरे पड़े थे। इस प्रकार श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष Ramayan आदि काल के अयोध्याकांड में इक्यानवा सर्ग पूर्ण हुआ।